Hello students, I am Pooja miss from Augustus education और आज हम देखने वाले हैं class 10 के ENGLISH कुमार भारती के यूनिट थर्ड की 3.1 poem night of the scorpion. Night of the scorpion का मतलब है बिच्छू के जहर से भरी एक भयानक जहरीली रात। अब यहाँ पर पहले मैं आप सबको बता दूं कि बिच्छू एक भयानक क्रिएचर है जो गर्मीली और सूखी जगहों पर पाया जाता है। बिच्छू को एक बड़ी कर्व्ड टेल होती है जिस पर एक जहरीला डंक होता है। बिच्छू का डंक मारना सांप के डंक मारने से भी ज़्यादा दर्द देता है। बिच्छू के काटने से जिस हिस्से में काटा गया है वहाँ बहुत जलन होती है, भयानक दर्द होता है। वो हिस्सा जलन के वजह से लाल हो जाता है, सारे शरीर में सूजन आ जाती है, सब कुछ धुंधला नज़र आता है और मरीज़ बेहोशी की हालत में दर्द के वजह से पागल जैसा करने लगता है। Night of the scorpion poem Nissim ezekiel ने लिखी है। Nissim ezekiel का जन्म 1924 में मुंबई में हुआ था। 1924 यानी कि वो दौर जब ब्रिटिश हम पर रूल करते थे और उनकी डेथ 2004 में मुंबई में हुई थी। Nissim ezekiel एक इंडियन ज्यूइश पोएट थे। बच्चों, यहाँ पर ज्यूइश का मतलब है ज्यूइश समाज के लोग जो इजराइल के रहने वाले लोग थे, जैसे कि इजराइल के भेड़ बकरी चराने वाले या आदिवासी लोग जो ब्रिटिश के ज़माने में इजराइल से माइग्रेट करके इंडिया में रहने आ गए थे। इंडियन ज्यूइश मतलब वो एक ज्यूइश, अ, समाज से थे जो फॉरेन कंट्री से माइग्रेट करके इंडिया में रहने आए थे। उस ज़माने में जितने भी ज्यूइश पीपल मुंबई में रहने आए थे उन्हें मराठी स्पीकिंग ज्यूइश कम्युनिटी भी कहा जाता था। निज़िम के फादर बॉटनी के प्रोफेसर थे विल्सन कॉलेज में और उनकी मदर उनके ही स्कूल की प्रिंसिपल थी। Nissim ezekiel एक एक्टर थे, एक प्ले राइटर थे जो नाटक लिखा करते थे। निज़िम एक एडिटर भी थे। एडिटर का मतलब होता है एक इंचार्ज जो किसी बुक या फिल्म स्क्रिप्ट में लिखी हुई चीज़ों को करेक्ट करता है, चेंज करता है बुक या फिल्म बनने से पहले। निज़िम एक आर्ट क्रिटिक भी थे। आर्ट क्रिटिक का मतलब होता है किसी के आर्ट वर्क पर, इमेजिनेशन पर या कंसेप्चुअल आइडिया पर एज अ प्रोफेशनल अपना ओपिनियन देना। तो निज़िम एज अ प्रोफेशनल लोगों के क्रिएटिव वर्क पर जैसे कि art, literature, music, cinema, fashion पर अपना ओपिनियन देते थे। पोस्ट कॉलोनियल पीरियड में यानी कि ऐसे दौर में जब इंडिया को आज़ादी मिल गई थी और ब्रिटिश भारत को छोड़कर चले गए थे, तब निज़िम एक मूल आधार रूप थे बुक्स के, मैन्युस्क्रिप्ट के, ऐसी किताबों के जो कि ENGLISH में लिखी जाती है। ये ऐसे पोएट थे जो इंडियन रिलीजन पर लिखा करते थे पर ENGLISH लैंग्वेज में, और वो भी बहुत बड़े पैमाने पर।
पोएट में Poem ने दर्शाया है एक बिना किसी स्वार्थ के अपने बच्चे से प्यार करने वाली माँ को जिसे बिच्छू ने काट लिया था। इसके अलावा उन्होंने धार्मिक श्रद्धा और अंधविश्वास पर यकीन करने वाले लोगों को भी Poem में दर्शाया है। पोएट बता रहे हैं कि उन्हें अपने बचपन की एक काली रात याद है जब वो एक छोटे बच्चे थे और उनकी माँ को कैसे एक बिच्छू ने डंक मार दिया था। पोएट बता रहे हैं कि उस दिन 10 घंटों से लगातार बारिश हो रही थी और हमें तो ये पता ही है कि बिच्छू गर्म और सूखी जगह पर रहना पसंद करते हैं, इसलिए लगातार चल रही बारिश से बचने के लिए एक सूखी जगह को खोजते हुए बिच्छू चलते चलते एक चावल के थैले के नीचे पहुँच गया जो कि पोएट के घर में था। अब शायद पोएट की माँ खाना बनाने के लिए चावल लेने उस चावल के थैले के पास गई होगी, तब अचानक से बिच्छू ने उनके पैर की उंगली पर काट लिया। बच्चों, ब्रिटिश के ज़माने में इंडिया के विलेजेस में लाइट नहीं थी, इसलिए गांव में रात होने पर ज़्यादा अंधेरा हो जाता था और हर एक घर में कंदील लगने के बावजूद भी अंधेरा पूरी तरह से दूर नहीं होता था। इसीलिए पोएट की माँ को जिस कमरे में बिच्छू ने काटा वो एक अंधेरा कमरा था, वहाँ रोशनी नहीं थी। यहाँ पर बताया गया है कि बिच्छू ने पोएट की माँ को काट कर उनके शरीर में अपने डंक का कुछ जहर छोड़ दिया, यानी कि बिच्छू ने अपने जहर को बांट लिया। कुछ मात्रा में जहर को अपने शरीर से अलग कर कर और पोएट की माँ में जहर डालकर उसने अपने जहर को बांट लिया। तो बिच्छू ने अपने जहर को कैसे बांटा? तो ये जहर उसने अंधेरे में भी चमकने वाली शैतानी पूंछ के डंक से बांटा, जो कि बड़ी ही फुर्ती से ज़ोर से काटता है। पोएट की माँ को काटने के बाद अब उस बिच्छू को ये तो पता ही था कि वो उस कमरे में ज़्यादा देर नहीं रुक सकता, क्योंकि किसी भी वक्त लोग उस पर हमला कर सकते थे और उसकी जान खतरे में थी। इसीलिए बिच्छू ने फिर से अपनी जान का जोखिम उठाया और जिस बारिश से बचने के लिए वो इस अंधेरे कमरे में आया था, उसी बारिश में अपनी जान को बचाने के लिए वो वापस लौट गया। अब Poem में जो नज़ारा है वो किसी छोटे से गांव का नज़ारा बताया गया है। यहाँ पर पोएट बता रहे हैं कि गांव में धार्मिक लोग बहुत ज़्यादा होते हैं जो अंधश्रद्धा पर विश्वास करते हैं। अब जैसे ही गांव के लोगों को पोएट की माँ के बारे में पता चला तो वो सभी किसान लोग मक्खियों की तरह झुंड बनाकर पोएट के घर पहुंच गए। पोएट बता रहे हैं कि पहले से ही उनकी माँ बहुत दर्द में थी और अब ये लोग मक्खियों की तरह उनके माँ के पास भिनभिना रहे थे, यानी कि चहल पहल कर रहे थे।
चहल पहल कर रहे थे भगवान का नाम सौ बार या उससे भी ज़्यादा बार बोलकर, और ये सब वो लोग बिना रुके कर रहे थे, बिल्कुल किसी मक्खी के झुंड की तरह। इसीलिए पोएट ने यहाँ उनके बोलने को चिढ़कर भिनभिनाना कहा है। बच्चों, ये जो गांव के किसान थे या लोग थे वो इतने अंधविश्वास में फंसे हुए थे कि वो दुष्ट बिच्छू की गतिविधियों को रोकने के लिए भगवान का नाम ले रहे थे, क्योंकि गांव वाले लोगों का ऐसा मानना था कि बिच्छू जितनी तेज़ी से आगे बढ़ेगा उतनी ही तेज़ी से जहर पूरे शरीर में फैलेगा। पोएट बता रहे हैं कि गांव वाले लोग अंधश्रद्धा पर यकीन करते हैं, इसलिए वो लोग बिच्छू को मारने के लिए कैंडल्स और कंडी लेकर निकल गए। पोएट बता रहे हैं कि रात काफ़ी काली और अंधेरी होने के वजह से, कंदील की रोशनी के वजह से गांव वाले लोगों की परछाई मिट्टी की पक्की दीवारों पर दिखाई दे रही थी और ये परछाई अंधेरा होने के वजह से बड़े बिच्छू की तरह दिखाई दे रही थी, जो तेज़ी से खुद को बचाने के लिए इधर-उधर भाग रहा था। अब गांव के लोगों ने तो बिच्छू को बहुत ढूंढा पर बिच्छू कहीं नहीं मिला। इसलिए वो लोग निराश होकर कि अब क्या होगा ऐसा सोचकर अपनी ज़ुबान को क्लिक करने लगे। क्लिक करना मतलब एक तेज़ आवाज़ निकालना, ये बताने के लिए कि तुम गुस्से में हो या नाराज़ हो। पोएट बता रहे हैं कि सारे गांव वाले निराश होकर अपनी ज़ुबान से ऐसा कर रहे थे, क्योंकि गांव वाले लोगों का ऐसा मानना था कि बिच्छू मिल जाता तो सब अच्छा हो जाता, वो बिच्छू को मार देते, इससे शरीर में फैले जहर का दर्द भी ख़त्म हो जाता। पर बिच्छू नहीं मिला। अब तो और भी ज़्यादा डर की बात है, क्योंकि जैसे जैसे बिच्छू आगे बढ़ेगा वैसे वैसे पोएट की माँ के खून में भी जहर बढ़ता जाएगा। पोएट बता रहे हैं कि बिच्छू नहीं मिलने के बाद सभी लोग भगवान से प्रार्थना करने लगे कि बिच्छू अपनी जगह से हिले ना, वो एक ही जगह पर बैठा रहे ताकि जहर शरीर में फैल ना पाए। पोएट की माँ की यातना देखकर कुछ गांव वाले किसान कह रहे थे कि भगवान करे जो भी पाप तुमने पिछले जन्म में किए हैं वो पाप आज रात ही तुम्हारे दर्द में, तुम्हारी पीड़ाओं में जल जाए और माफ़ हो जाए। गांव के लोग चाहते थे कि पोएट की माँ की सारी तकलीफ़ें दूर हो जाए, इसलिए वो पोएट की माँ को दिलासा दे रहे थे। वो पोएट की माँ से कह रहे थे कि इस जन्म में तुम्हें जो भी तकलीफ़ें हो रही है उसे झेल लो, क्या पता इन तकलीफ़ों को झेलने से तुम्हारे आने वाले जन्म की आने वाली तकलीफ़ें कम हो जाए और दूर हो जाए।
तुम्हारे अगले जन्म में कोई दुर्भाग्य न हो, तुम्हारा अगला जन्म सुधर जाए। गांव के लोग पोएट की माँ को कहने लगे, आज तुम सहन कर लो, क्या पता तुम्हारे बुरे कर्मों का फल तुम्हारे अच्छे कर्मों के फल के समान हो जाए या फिर तुम्हारे बुरे कर्म कम हो जाए। क्या पता तुम्हारे दोनों भी कर्म अच्छे या बुरे एक समान हो जाए। इस झूठे नाश होने वाले संसार में जहाँ सभी को कर्म लगते रहते हैं, क्योंकि सच्चा संसार तो परमात्मा का है और सबके ज़िंदगी की डोर उनके हाथों में है। क्या पता तुम्हारे सहन करने के वजह से तुम्हारे बुरे कर्म हल्के हो जाए, कम हो जाए। पोएट बता रहे हैं कि गांव के लोग पोएट की माँ को कह रहे थे, घबराओ मत, ये जहर तुम्हारे शरीर के रोम रोम में फैले हुए इच्छाओं को और तुम्हारे आत्मा में बसी हुई लालसा को शुद्ध कर देगा। और ऐसा कहने के बाद गांव के सभी लोग पोएट के माँ को घेर कर बैठ गए और पोएट की माँ उन सब गांव वाले किसान लोगों के घेरे के बीच में लेटी हुई थी और सभी लोगों के चेहरे पर किसी और का दुख दर्द समझने की शांति दिखाई दे रही थी। पोएट बता रहे हैं कि जैसे जैसे गांव में सबको पता चलने लगा, वैसे वैसे गांव के लोग पोएट के घर पर इकट्ठा होने लगे। कोई पड़ोसी कैंडल लेकर आ रहा था तो कोई कंदील लेकर आ रहा था। बारिश होने की वजह से बारिश के कीड़े भी पैदा हो गए थे, जो अलग से पोएट के घर में चमक रहे रोशनी पर गर्दी कर रहे थे। पोएट बता रहे हैं कि उस रात उनकी माँ की दशा कैसी हो गई थी। उनकी माँ दर्द से बेहाल हो रही थी। वो बार बार चटाई पर झटपटा रही थी और तड़प कर चिल्ला रही थी। Poem से हमें पता चल रहा है कि पोएट के पिता अविश्वासी थे, क्योंकि उन्होंने कई सारे नुस्खे पोएट की माँ पर अपनाए उन्हें ठीक करने के लिए। और साथ ही पोएट हमें Poem में बता रहे हैं कि उनके पिता नास्तिक थे, वो किसी का भी कहा नहीं मानते थे, वो किसी धर्म को या धर्म की कई बातों को भी नहीं मानते थे। वो पढ़े लिखे थे, इसीलिए नॉलेज पर और नॉलेज की बातों पर ही विश्वास करते थे। लेकिन उस दिन पोएट बता रहे हैं कि उनके पिता इतने बौखला गए थे पोएट की माँ की हालत देखकर कि उन्होंने हर एक मंत्र को, आशीर्वाद को, पाउडर को, मसाले को, मिश्रण को, जड़ी बूटी को और हर एक दवा को पोएट की माँ पर अपनाया। इतना ही नहीं, उन्होंने पोएट की माँ के पैर की उंगली पर जहाँ बिच्छू ने काटा था वहाँ पैराफिन डाला और उसे आग लगा दी। बच्चों, पैराफिन एक वाइट कलर का वैक्स भी होता है और तेल भी होता है जो कैंडल बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। बच्चों, Poem में पोएट बता रहे हैं कि वो अपने माँ के पैर पर आग की लपटों को जलते हुए देख रहे थे और वो साथ ही देख रहे थे एक पंडित को जो पोएट की माँ पर जहर को शांत करने के लिए एक मंत्र पढ़ रहा था, अनुष्ठान कर रहा था। पोएट बता रहे हैं कि उनकी माँ दर्द में 20 घंटों तक तड़पी, फिर आखिरकार 20 घंटे बाद बिच्छू के डंक का असर कम हो गया। आखिरकार एक लंबे दर्द के बाद पोएट की माँ को होश आया और होश आते ही उन्होंने भगवान को शुक्रिया कहा, ये कहकर कि अच्छा हुआ भगवान, बिच्छू ने मुझे चुना और मेरे बच्चों को बख्श दिया। तो बच्चों, Poem में हमने ये देखा कि आखिरकार एक माँ माँ ही होती है जो दुनिया का हर दर्द सह सकती है, चाहे फिर वो बिच्छू के काटने का दर्द क्यों ना हो, पर वो अपने बच्चे पर लगने वाली ज़रा सी भी खरोच को नहीं सह सकती। तो यहाँ आपकी Poem फिनिश होती है। तो आइए देखते हैं फिगर ऑफ स्पीच। इस Poem में कोई राइमिंग स्कीम नहीं है। फर्स्ट फिगर ऑफ स्पीच है सिमिली। सिमिली एक फिगर ऑफ स्पीच है जो दो अनलाइक थिंग्स के बीच डायरेक्ट कंपैरिजन करता है एज या लाइक वर्ड यूज़ करके। The peasants came like swarms of flies line simile है। इस लाइन में पीजेंट्स को यानी कि किसानों को स्वार्म ऑफ फ्लाइज से यानी कि मक्खियों के झुंड से कंपेयर किया गया है लाइक वर्ड को यूज़ करके। नेक्स्ट है मेटाफर। मेटाफर एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है जो दो थिंग्स को आपस में कंपेयर करता है विदाउट यूजिंग लाइक और as word. To paralyse the evil one line metaphor है। इस लाइन में स्कॉर्पियन को इविल से डायरेक्टली कंपेयर किया गया है बिना लाइक वर्ड को यूज़ करें। नेक्स्ट है एलिटरेशन। एलिटरेशन रिपीटेशन है फर्स्ट कंसोनेंट साउंड का दो या दो से ज़्यादा नेबरिंग वर्ड्स में। Parting with his poison flesh line alliteration है। इस लाइन में पार्टिंग और पॉइजन वर्ड का फर्स्ट कंसोनेंट साउंड पर रिपीट हुआ है। Of diabolic tale in the dark room line alliteration है। इस लाइन में डायबोलिक और डार्क वर्ड का फर्स्ट कंसोनेंट साउंड ड रिपीट हुआ है। Throwing giant scorpion shadow line alliteration है। इस लाइन में स्कॉर्पियन और शैडो वर्ड का फर्स्ट कंसोनेंट साउंड श रिपीट हुआ है। नेक्स्ट है ओनोमेटोपिया। ओनोमेटोपिया एक फिगर ऑफ स्पीच है जो ध्वनि वाले साउंड बताने के लिए यूज़ किया जाता है। They clicked their tongue line onomatopoeia है। इस लाइन में क्लिक्ड वर्ड साउंड इंडिकेट कर रहा है। And buzzed the name of God line onomatopoeia है। इस लाइन में बज्ड वर्ड साउंड इंडिकेट कर रहा है। नेक्स्ट है एंटीथीसिस। एंटीथीसिस एक ऐसा फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें हम दो कॉन्ट्रास्टिंग आइडियाज़ एक साथ देखते हैं एक ही सेंटेंस में। They search for him, he was not found line antithesis है। इस लाइन में वर्ड्स के अपोजिट और कॉन्ट्रास्टिंग मीनिंग है।
तो इसी के साथ Poem के फिगर ऑफ स्पीच यहाँ पर फिनिश होते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर Subscribe करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और Share करें अपने दोस्तों के साथ और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।